Hello everyone, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach, और Coulomb's Law के इस लेक्चर में आप सभी का स्वागत है बच्चों। electrostatics की जान Coulomb's Law, यानी कि ये एक्सप्रेशंस कैसे आपको लगाने हैं और किस तरह के कुछ फंडामेंटल चीजें होती Coulomb's Law के बारे में आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, इस तरह के लाइव लेक्चर्स हम डेली लेते रहते हैं। इंडिया के नंबर वन एजुकेटर्स की टीम पे आप भरोसा कर सकते हैं अपने JEE एग्जाम और NEET एग्जाम की तैयारी के लिए। और इलेवन ट्वेल्थ के कोई भी टॉपिक को आपको रिवाइज करना है, बेसिक से एडवांस लेवल तक करना है, तो live daily dot me slash J ये लिंक है, इसे नोट डाउन करें। वीडियो के एंड में मैं आपको सारे रिसोर्सेज बताऊंगा जो कि हाईएस्ट क्वालिटी है and absolutely free of cost है। तो यस बच्चों, अगर आप एक्साइटेड हैं Coulomb's Law पढ़ने के लिए, जल्दी से लाइव चैट में थम्स अप बना दे। अपना लेक्चर चालू हो गया, एक बार अपने दोस्तों को शेयर करके इनवाइट कर दे। यहाँ पे कहीं पे एक शेयर बटन है तो शेयर कर दे और हैशटैग jee live daily से शेयर करना। मीनवाइल अपने सारे के सारे रेगुलर बच्चे इन लेक्चर्स को अपना प्यार देते रहें, लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। जब भी शेयर करें हैशटैग jee live daily जरूर यूज करें। और आपको पता ही होगा कि कितने अमेजिंग रिजल्ट्स अपने लास्ट ईयर के बच्चे ऑलरेडी ला चुके हैं। इस यूट्यूब चैनल से शुरुआत करके स्पेशल क्लासेस में अभ्यास करके बच्चों, डिस्क्रिप्शन में एक नेक्स्ट अभ्यास की भी लिंक आपको मिल जाएगी, उसे आप क्लास के बाद एनरोल कर लेना। और यस, इसी तरह से आपके भी अमेजिंग से परसेंटाइल, अमेजिंग से रिजल्ट्स, अपने ड्रीम कॉलेज तक पहुंचने का रास्ता यही है, रेगुलरिटी, कंसिस्टेंसी। तो रिमेंबर, हर एक लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है और उसी कड़ी में बच्चों electrostatics के इस लेक्चर में हम Coulomb's Law की बात करने वाले हैं। तो let's get to know the, the person first कि कूलम्ब कौन थे, उनका क्या पास्ट रहा है और कैसे उन्होंने इस लॉ पे एक्चुअली अराइव किया है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो इनका पूरा नाम है चार्ल्स ऑगस्टिन डे कूलम्ब, है ना। आपको पूरा नाम शायद जानना उतना जरूरी नहीं है, बट यस, इनका जो फ्रेंच ओरिजिन है कि ये फ्रांस से बिलोंग करते थे। आ, फ्रांस उस समय ब्रिटिशर्स की तरह ही एक बहुत ही बड़ा देश था जिसने अलग-अलग जगह पे दुनिया की कॉलोनीज बना ली थी। जैसे कि बहुत सारी कॉलोनीज वेस्ट इंडीज में भी थी। आपको मालूम होगा कि कैसे वेस्ट इंडीज में भी बहुत सारे देशों की छोटी-छोटी कॉलोनियां, मतलब छोटे-छोटे एरियाज उन्होंने ऑक्यूपाई कर रखे थे अपने अंडर, और उसमें वो अपने इंडस्ट्रीज को प्रमोट करते थे। और इस तरह का एक इतिहास भारत का भी रहा है, तो आपको मालूम होगी ये सारी चीज़ें। बट इनका क्या ओरिजिन था, ये अंग्रेज नहीं थे, ये फ्रेंच थे। और चार्ल्स ऑगस्टिन डे कूलम्ब ने इस ईयर में, इस एरा में अपनी एक्टिविटी रखी है। तो इनका एक्चुअली जो बैकग्राउंड था वो काफी इंटरेस्टिंग था। He was an engineer himself, है ना। कोलम्ब भी एक इंजीनियर थे। शुरू में अपनी सर्विसेज इन्होंने मिलिट्री में दी थी और 1776 में, है ना, when he returned back to his country और कैपिटल में पेरिस में आके उसके आसपास में कहीं पे एक फार्म लेके, एक छोटी सी एस्टेट लेके उन्होंने अपनी साइंटिफिक रिसर्च शुरू करी। तो उस रिसर्च में बच्चों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज उन्होंने डिवाइस करी, एक ऐसा उपकरण उन्होंने बनाया जो कि Coulomb's Law बनाने के लिए बड़ा हेल्पफुल साबित हुआ। तो देखना क्या ये उन्होंने इंस्ट्रूमेंट बनाया है, इसे हम बोल सकते हैं ये एक तरह का टॉर्शन बैलेंस है। टॉर्शन बैलेंस क्या होता है बच्चों के एक इस तरह का स्प्रिंग होता है जो कि टॉर्क लगने की वजह से अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से शिफ्ट हो जाता है। टॉर्क लगने से हटाते से ही वो अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे फिर से आ जाता है। तो टॉर्शन बैलेंस का यहाँ पे देखना कुछ कंसेप्ट लग रहा है जिसमें एक स्फीयर स्टैटिक रहेगा, रेस्ट पे रहेगा और एक और स्फीयर जो है वो मूव कर सकता है, गिवन दैट उस पर कोई फोर्स लगा के या कोई टॉर्क लगा के हम एक एंगल क्रिएट कर सकें, uh, दोनों बॉल्स के बीच में एक डिस्टेंस इसी तरह से क्रिएट किया जा सकता है, है ना। तो ये इंस्ट्रूमेंट उन्होंने डिवाइस किया है, बहुत ही फुल प्रूफ इंस्ट्रूमेंट है। ये डिजाइन को थोड़ा सा ध्यान से भी आप देखेंगे तो कवर्ड अप है, मतलब आसपास में अगर कोई हवा चल रही है या किसी और रीजन की वजह से चार्ज का डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ उनके इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन की वजह से उनके बीच में ये एक डिस्टेंस आ चुका है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग उपकरण है, इस पर थोड़ा सा समय हम बिताएँगे। इसका नाम आप नोट कर ले, this is a torsion balance, जिसमें हो क्या रहा है कि ये मेजर करेगा कितना फोर्स लग रहा है, the quantity of the force and determination of forces of electrical attraction भी एंड रिपल्शन भी। तो इस डायग्राम में जो आप देख रहे हैं वो यहाँ पे अगर एक चार्ज इसे दे दिया, एक चार्ज इसे दे दिया, तो इनके बीच में एक इलेक्ट्रिकल रिपल्शन होने वाला है, ठीक है। ये तो स्टैटिक है, इसको तो आपने यहाँ से जोड़ के रखा हुआ है, बट ये वाला जो चार्ज है एक टॉर्क के साथ है ना, यहाँ पे एक स्प्रिंग है, टॉर्शनल स्प्रिंग है, उसके साथ मूव कर सकता है। और जैसा कि टॉर्शंस या फिर टॉर्शनल कांस्टेंट आपने पढ़ा होगा, एक चैप्टर है सिंपल हार्मोनिक मोशन, उसमें एंगुलर एसएचएम वाला पार्ट आपने डेफिनेटली अगर पढ़ा है तो tau equal to K theta एक इस तरह की अपन इक्वेशन बनाते थे जिसमें इस के को हम टॉर्शनल कांस्टेंट भी बोलते थे। उस इक्वेशन का टॉर्शनल कांस्टेंट, जिस तरह से फोर्स कांस्टेंट एक टर्म थी F is equal to K X, उसी तरह से ये टर्म भी होती है। तो इतना डिटेल में अपने को आ, जाना नहीं है, अपने सिलेबस में है नहीं। लेकिन बच्चों ये इंस्ट्रूमेंट कैसे वर्क करके क्या रिजल्ट देता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये अपने सिलेबस में बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है। तो आपको एक मेथड बताया था मैंने पिछले सेशन में, the method of conduction. Conduction से कैसे एक ऑब्जेक्ट से दूसरी ऑब्जेक्ट पे चार्ज चढ़ाया जा सकता है, आपने एग्जांपल्स भी देखे थे। तो ये नेगेटिवली चार्ज इबोनाइट रॉड है जिसने जब मेटल की सरफेस पे टच करने पे क्या किया है, मेटल्स को अपने कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड कर दिए ना। तो ये कंडक्शन में क्या होता है, एक पॉइंट पे टच करना होता है और इसने यहाँ से यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड कर दिए, तो दोनों पे इलेक्ट्रॉन्स आ गए हैं, दोनों पे एक नेगेटिव चार्ज आ गया है। मेथड ऑफ कंडक्शन वो मेथड है जिसमें सेम चार्ज आता है, जबकि मेथड ऑफ फ्रिक्शन में, मेथड ऑफ इंडक्शन में ऑपोजिट चार्ज आता है। इस पे बहुत ही एक इंटरेस्टिंग jee live daily Abhyas भी अपन ने किया था फ्राइडे को। आई होप आप लोगों ने उसको एंजॉय किया। एंड इसी तरह के अभ्यास सेशन हम Coulomb's Law के भी करेंगे, तो डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक आपको वो मंडे के अभ्यास सेशन की लिंक है ना, उस पर पहुँच जाना। बट मीनवाइल देखना बच्चों, ये टॉर्शन बैलेंस असल में काम कैसे करता है ना, थोड़ा सा इसका आइडिया लेंगे ताकि हमें ये समझ में आए कि सच में कूलम्ब ने किस तरह का एक्सपेरिमेंट किया है। क्या कूलम्ब ने न्यूटन का ही जो इनवर्स स्क्वायर लॉ है उसे कॉपी कर लिया? जैसे कई सारे मीम्स बने हुए हैं, अगर आपको वो मीम याद है जिसमें न्यूटन के इनवर्स स्क्वायर लॉ को कूलम्ब भी कॉपी करके इस तरह से बिहेव कर रहा है एज इफ उसने खुद से इन्वेंट किया है, तो आप वो मीम को डेफिनेटली इंस्टाग्राम पे या कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं, स्टोरी की फॉर्म में टैग कर सकते हैं मुझे at the rate jayant nagda। Last year भी बहुत सारे बच्चों ने इसे टैग किया था, but it is just a joke है ना, ऐसा नहीं है कि कूलम्ब ने उस चीज को एज इट इज ढाप लिया था, एज इट इज कॉपी कर लिया था। उन्होंने अपने इन्वेंशंस बनाए हैं, उन्होंने अपने लॉज बनाए हैं, तो उनमें से ये टॉर्शन बैलेंस बड़े काम की चीज है। तो ध्यान देना बच्चों, यहाँ हो क्या रहा है, मेथड ऑफ कंडक्शन की ही तरह ऊपर से एक चार्ज आएगा जो कि इस बॉल और इस बॉल के बीच में इक्वली डिवाइड हो जाएगा, है ना। मेथड ऑफ कंडक्शन आपको याद है कि कैसे एक ऑब्जेक्ट दूसरे को टच करनी चाहिए, है ना। तो मेटल की एक बॉल जो ऊपर से चार्ज है उसको अपन ने यहाँ पे नीचे गिराया है, इन दोनों के साथ उसको टच किया है, तो अल्टीमेटली इन दोनों पे एक इक्वल चार्ज आ जाएगा, क्योंकि लाइक स्फीयर्स हैं, सेम रेडियस के स्फीयर हैं, तो दोनों पे कितना चार्ज आ जाएगा, सिमेट्री की वजह से दोनों पे इक्वल चार्ज आ जाएगा। एंड अल्टीमेटली इस बॉल की वजह से अगर दोनों पे इक्वल चार्ज आ गया, यानी कि रिपल्सिव एक फोर्स इस पे लगने लग जाएगा, तो वो फोर्स का मैग्नीट्यूड आप निकाल सकते हो यूजिंग सम मेजरमेंट्स। दोनों के चार्जेस, दोनों के बीच के डिस्टेंस को हम प्रिसाइसली बच्चों मेजर कर सकते हैं। इस तरह का एक स्केल भी आपको यहाँ पे लगा हुआ दिख रहा है, राउंड स्केल है जिसपे मिलीमीटर, सेंटीमीटर इस तरह की मार्किंग्स हुआ करती थी। तो यस बच्चों, इतना प्रिसीजन इनफ था to arrive at inverse square law, है ना। तो इस तरह का टॉर्शन बैलेंस, मतलब टॉर्क को मेजर करके फोर्स मेजर कर पाना, क्योंकि ये देखना ये वाला डिस्टेंस तो कांस्टेंट है, आप अगर ये डिस्टेंस देखोगे, ये डिस्टेंस देखोगे, ये तो आपका कांस्टेंट डिस्टेंस है, और जितनी टॉर्क लग रही है वो आप लिख सकते हो torque is equal to F into capital R is equal to torsional constant into theta, है ना। तो इस तरह की कुछ इक्वेशंस बना के उन्होंने अराइव किया है the most important law which is the inverse square law, है ना। तो कूलम्ब के लॉ की सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है जिस पे बेस्ड अभी भी अब बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं। तो बच्चों उन्होंने इतने साल देखना एक्सपेरिमेंट करने के बाद, कितने साल टाइमलाइन थोड़ा सा अगर अपन देखें तो उन्होंने, अ, 1776 में अराइव बैक किया, है ना। मिलिट्री इंजीनियर थे, 1776 में वो अपनी एस्टेट में आके रिसर्च करने लगे। उन्होंने ये टॉर्शन बैलेंस बनाया। टॉर्शन बैलेंस के बीच में, अ, चार्ज कितना आ रहा है, दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर वेरी करते हैं तो वो फोर्स और टॉर्क कैसे वेरी करता है। इतने सारे एक्सपेरिमेंट्स उन्होंने करीब 9 साल तक किए, 76 से 1785 तक 9 साल एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद, है ना, उन्होंने क्या डिराइव किया है बेटा, उन्होंने इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करता है ये रिलेशन भी डिराइव किया है ना। तो जो भी फोर्स लग रहा है दो चार्ज पार्टिकल्स के बीच में, वो डिस्टेंस के स्क्वायर से इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी रखता है, exactly like how gravitational force works. G M one M two by R square भी ऐसे ही वर्क करता है और ये भी ऐसे ही वर्क करता है, उन्हें आभास हुआ इस चीज का, ठीक है। तो उन्होंने इस चीज को Coulomb's Law बोला, ठीक है। He arrived at this in 1785 and इस लॉ को हम किस वजह से यूज करते हैं बच्चों, तो देखना आप इस तरह के कुछ शब्द यूज कर सकते हैं। Law quantifies the amount of force, है ना। क्वांटिफाइज मतलब ये जो लॉ है ये मेजर करता है कि कितना फोर्स लग रहा है दो चार्ज पार्टिकल्स के बीच में। माइंड इट, दोनों चार्जेस स्टेशनरी होने चाहिए। कई लोग ये कंडीशन लिखना भूल जाते हैं Coulomb's Law में। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि दोनों चार्जेस रेस्ट पे होने चाहिए, स्टेशनरी होने चाहिए। अगर मूविंग चार्जेस है तो क्या हो जाएगा, मूविंग चार्जेस के केस में उनके बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड भी आ जाएगा, मैग्नेटिक फोर्स भी लगने लगेगा। वो मैग्नेटिज्म में अपन पार्ट कवर करेंगे, बट एज लॉन्ग एज आपके दोनों चार्जेस स्टैटिक हैं, स्टेशनरी हैं, अमाउंट ऑफ फोर्स कितना लगता है उसको मेजर करने का उन्होंने इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल पे एक इक्वेशन बनाया, और वो इक्वेशन आई थिंक आपको क्लास टेंथ में भी सीखने को मिली थी, बट क्या आपको टेंथ क्लास में ये सारी डिटेल्स इस तरह से सीखने को मिली थी? If yes, if no, you can let me know in the comments. And I hope आपको ये एक जर्नी है ना कि कैसे आर स्क्वायर से इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी रखता है, ये आपको, आ, थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। जैसे, आ, ऐसी ही एक स्टोरी न्यूटन की भी है ना, सिमिलर एक स्टोरी, आ, न्यूटन की भी है कि कैसे उन्होंने एप्पल का जो एक्सेलरेशन है और मून का सर्कुलर मोशन की वजह से जो एक्सेलरेशन है दोनों को कंपेयर किया। अब एप्पल अर्थ की सरफेस पे है, लेकिन मून अर्थ से जितना डिस्टेंस पे है उसका एक अप्रॉक्सीमेट फिगर था उस समय। एस्ट्रोनॉमी एंथुसियास्ट बहुत लोग थे, उनसे पहले केपलर भी थे, तो उन्होंने इनवर्स स्क्वायर लॉ मून और एप्पल को कंपेयर करके किया था, है ना। ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी, कभी डिटेल में बताऊंगा, किसी स्पेशल क्लास में आप पूछ सकते हैं मुझसे। बट यहाँ पे अगर कूलम्ब की स्टोरी अपन ने यहाँ पे इनवर्स स्क्वायर लॉ डिराइव करने वाली आ, सुनी है, तो Coulomb's Law एक हेडिंग बना लो बच्चों। आज का जो Coulomb's Law वाला टॉपिक है यहाँ से चालू होता है। आप उसका एक स्टेटमेंट लिखेंगे, अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, मतलब कि वर्ड्स की फॉर्म में किसी भी लॉ को बता पाना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और क्या स्टेटमेंट है, let's go through it very carefully, very interestingly. यहाँ पे देखना आपको कुछ शब्द जो कि यूज करने ही करने चाहिए according to this law. The magnitude of the electrostatic force, है ना, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है मतलब कि रेस्ट वाले या स्टेशनरी चार्जेस के बीच में है, है ना, तो इस चीज को ध्यान में रखना आप लोग, है ना। दो ही कंडीशन है, दो मेन कंडीशन है। आपका Coulomb's Law दो मेन कंडीशन पे वर्क करता है। चार्जेस होने चाहिए रेस्ट पे, दूसरा है उनके बीच का जो डिस्टेंस है उसके इनवर्स स्क्वायर प्रोपोर्शनल होता है फोर्स का वैल्यू, है ना। तो acting between two point charges, also point charges होने चाहिए बच्चों, है ना। किस तरह से अगर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशंस की बात करेंगे हम, लाइन ऑफ चार्ज की या डिस्क की या स्फीयर की बात करेंगे, तो वो सारे डेरिवेशंस भी हम करेंगे। बट अभी के लिए रेस्ट पे और पॉइंट चार्जेस की अपन बात कर रहे हैं, तो ये एक पॉइंट और ये दो पॉइंट जरूर लिखना, पूरा स्टेटमेंट तो लिखना ही है आपको, बट इनको हाईलाइट करना एक तरह से। And that force is directly proportional to product of the charges, है ना। तो directly proportional to product of the charges, यानी कि फोर्स को अपन ऐसे लिख पाएँगे, directly proportional to Q1 Q2, equation number 1, and inversely proportional to square of the distance between them, है ना, square of the distance between the charges. तो इनवर्स स्क्वायर लॉ आपको पता ही है कि F is inversely proportional to 1 by, है ना, F is inversely proportional to R square या F is directly proportional to 1 by R square, दोनों तरह से बोल सकते हैं। तो आर डिस्टेंस होने पे अगर फोर्स दोनों इक्वेशन को मिला दे, देखना यहाँ पे एक बार 1 और 2 इक्वेशन को मिला दें, तो क्या हम इस तरह से एक इक्वेशन लिख पाएँगे, है ना। और जैसे ही प्रोपोर्शनैलिटी साबित होती है, आप उस प्रोपोर्शनैलिटी को इक्वालिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इक्वालिटी के एक कांस्टेंट हम डेफिनेटली यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि इस कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, इसके डायमेंशंस क्या है। But so far I think proportionality वाली चीज कूलम्ब ने अपने लॉ में बोली है, तो आप यहाँ तक लिख सकते हैं ना, मैथमेटिकली लिख सकते हैं इक्वेशन 1 एंड 2, वर्ड्स में भी इसको डेफिनेटली लिख लेना। कैसा चल रहा है बच्चों, कैसा आपको अपने इलेक्ट्रोस्टैटिक टॉपिक में कोई इंटरेस्ट आ रहा है, है ना। अपने मैकेनिक्स टॉपिक से थोड़े अलग हैं ये सारे टॉपिक्स, है ना। इनमें थोड़ी सी फीलिंग आपको इस तरह से लेनी पड़ेगी कि लाइक चार्जेस रिपेल करते हैं और अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं, तो इस तरह की एक फीलिंग लेके हम बहुत सारे टॉपिक्स यहाँ पे पढ़ेंगे definitely. Thank you Khushi, thank you for those hearts. And yes बच्चों, कांस्टेंट की भी वैल्यू अपन करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस भी करेंगे। सर स्टेशनरी चार्ज क्या होता है? जो चार्ज रेस्ट पे है बेटा, यहाँ पे जैसा मैंने लिखा है ना कि स्टैटिक या रेस्ट वाले चार्जेस के लिए एप्लीकेबल है, बाद में जब वो मूव करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड वाला भी एक फोर्स लगने लगेगा, वो भी हमारे सिलेबस में है। पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म आपको 70% वेटेज होता है class 12 का, तो बिल्कुल बहुत ही प्यार से आराम से सीखना है। इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला पार्ट आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में भी हेल्प करेगा ना, बाद में जाके मैग्नेटिज्म की भी शुरुआत कुछ इसी तरह से होगी, वहां पे भी अपन पहला लेक्चर में फोर्स की ही बात करेंगे, वहां पे बायोट सावर्ट लॉ होगा, यहाँ पे Coulomb's Law है, है ना। तो बहुत सिमिलरिटीज है, बहुत अच्छे से करेंगे। Thank you Sakshi, Govind, Sahil, everyone, love you a lot यार बच्चों। तो लिखते रहना, थोड़ा बहुत लिखते रहना, कहीं पे अगर ज़्यादा टाइम चाहिए तो पॉज कर लेना। वैसे ये रिकमेंडेड है कि आप लेक्चर के बाद जो भी बातें मैंने इंपॉर्टेंट बोली है वो नीचे डिस्क्रिप्शन के नोट्स से, है ना, कई बच्चे पूछते रहते हैं नोट्स कैसे बनाने सब, बच्चों सब कुछ जो मैंने लिखा है वो थोड़ी लिखोगे आप, आपको जब किसी किताब से notes बनाने होते हैं, आप क्या पूरी किताब को ढाप लेते हो? नहीं ना। तो आपको क्या करना है यहाँ पे, जो भी चीज इंपॉर्टेंट है जिसे हाईलाइट कर रखी है मैंने और बोल रहा हूं कि यार इसे नोट करना, उसी को नोट करना है। बाकी सारी चीजें तो वैसे भी आप क्वेश्चन सॉल्विंग एबिलिटी आनी चाहिए आपको, क्वेश्चन सॉल्व करके कंसेप्ट को लगाना आना चाहिए, क्योंकि Coulomb's Law तो शायद क्लास टेंथ में भी पढ़ते हैं, लेकिन कुछ नए टाइप के क्वेश्चन जब हम करते हैं तब हम class 12 के या JEE एस्पिरेंट्स कहलाते हैं। तो आ जाता हूं बच्चों पहले क्वेश्चन पे, आज के दिन का ये पहला सवाल देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर करता है, लाइव चैट में कितना, कितना जल्दी आंसर करता है, और मैं लाइव चैट अच्छे से देख रहा हूं। Thank you, thank you अंकित, पढ़ते रहो यार, है ना। मैं, मेरा एक तरह से एसोसिएशन JEE से उतना रहा है जितनी आपकी एज है, है ना, क्योंकि पिछले 18 साल पहले मैंने भी JEE की तैयारी चालू करी थी, है ना, दिया नहीं था, तैयारी चालू करी थी उस समय मैंने JEE की, 2 साल तैयारी करी, उसके बाद 4 साल मैंने कॉलेज में बिताया, उसके बाद से मैं पढ़ा ही रहा हूँ लगातार। ऑल राइट, और सभी के आंसर सेम आ रहे हैं। सबसे पहले सौमिक ने, उसके बाद रचित ने, उसके बाद वी के ए साइन, सोम्बित ने, बहुत सारे बच्चों ने डी फॉर दिल्ली आंसर कर दिया, which is the right answer, D is the correct answer. तो सिंपल था ये, डिस्टेंस को अगर आप आधा कर दोगे, है ना, कई बच्चे ए लिखने की गलती कर सकते हैं, बट डिस्टेंस कम हो रहा है तो फील भी लो, है ना, दो चार्जेस के बीच का डिस्टेंस अगर कम हो रहा है, और चाहो तो डायग्राम बना लो ना, बेस्ट चीज यही है कि किसी क्वेश्चन में डायग्राम नहीं है तो आप उसका डायग्राम बनाएंगे तो आपको डेफिनेटली वो और जल्दी सॉल्व हो जाएगा, है ना। तो शुरू में एफ था और बाद में क्या हो गया, बढ़ गया, बढ़ क्यों गया, डिस्टेंस कम होने पे रिपल्शन ज्यादा हो गया, है ना। तो one by R by two का स्क्वायर आप ऐसे भी लिख सकते हो, but this will be 4 times R square, तो F is equal to 4 times, है ना, या F dash is equal to 4 times initial value, ठीक है। तो 4 गुना हो गया क्योंकि डिस्टेंस आधा हो गया, इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करता है। डबल हो गया नहीं लिखना था, आई होप किसी ने डबल हो गया ऐसा नहीं लिखा है, और ये क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर 2 भी जल्दी से करेंगे, है ना, कि ये आपका एक बिना ऑप्शन वाला क्वेश्चन है, मतलब कि इंटीजर आंसर टाइप क्वेश्चन है, है ना। तो jee main में दो फॉर्मेट अभी चलते हैं। jee main के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं या किसी भी इंजीनियरिंग एंट्रेंस के लिए तैयारी कर रहे हैं, और मेडिकल में भी ये होपफुली थोड़े सालों में आ जाएगा कि आपको ऑप्शन नहीं देंगे, लेकिन आपको वहां पे टेक्स्ट बॉक्स दिया रहेगा, उसमें आपको इंटीजर आंसर करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी पढ़ के आप लोग पढ़ रहे हैं अभी इसे, और अब आंसर आने लग गए हैं, आंसर कर सकते हैं। तो each of these 2 point charges are doubled, मतलब कि हर एक को डबल कर दिया। अब ये ईच नहीं लिखा होता और लिखा होता one of the charges is doubled, है ना। लैंग्वेज का खेल देखो कैसा है, एक ही को अगर डबल किया तो Q one becomes two Q one, but यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, ईच ऑफ दीज, मतलब क्यू वन को भी आप डबल कर रहे हो Q2 को भी आप डबल कर दोगे एंड साथ ही साथ देर डिस्टेंस इज हाफ, यानी कि डिस्टेंस पहले आर था तो डिस्टेंस को भी आप आर बाई टू कर दोगे। तो फर्स्ट केस में हमको पता है कि force is proportional to force is, बच्चों यहाँ पे देखना जो क्लूलेस है एकदम, क्या हो रहा है ये इतना जल्दी आंसर कैसे कर रहे हैं, कोई भी अगर क्लूज है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट देखना अपने को ये Coulomb's Law है पता है, राइट। तो इसमें Q1 को डबल कर दिया, Q2 को डबल कर दिया एंड डिस्टेंस को और हाफ कर दिया है। इस तरह से अगर लिखना है तो 2 टू द पावर 4 आ जाता है न्यूमरेटर में, which is 16 times the original, है ना। ये कितना है, 16 गुना ओरिजिनल का, तो 16 is the correct answer, 1 6। ये आप टेक्स्ट बॉक्स में जहां पे भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन दिया होगा उसके नीचे टेक्स्ट बॉक्स होगा, उसमें आंसर करना होता है। ऑलराइट, तो आई थिंक ये इनवर्स स्क्वायर लॉ कैसे फॉलो होता है ये बात आपको मालूम चल गई है। ये दोनों ही क्वेश्चंस इनवर्स स्क्वायर लॉ पे थे। तो Coulomb's Law को एक बार फिर से देख लेते हैं। Coulomb's Law क्या बोल रहा है बच्चों, दो इंपॉर्टेंट चीजें बोल रहा है कि एक तो पॉइंट चार्ज के लिए ये फोर्स है, Coulomb's Law पॉइंट चार्जेस के लिए लागू होता है। एक्सटेंडेड चार्जेस जैसे कि लाइन ऑफ चार्ज, डिस्क, है ना, स्फीयर, जैसे सारी चीजें आपने ग्रेविटेशन में पढ़ी थी वही सारी चीजें यहाँ पे भी आपको पढ़नी होती है। तो अगर वो पॉइंट चार्जेस हैं, Q1 Q2 पॉइंट चार्जेस हैं, और दूसरी बात वो रेस्ट पे हैं, तब हम क्या बोल सकते हैं, they are separated by distance R exert a force this much, है ना। मतलब बाकी सारी चीजें तुम वैसे भी पढ़ लेते हो ना, ये फॉर्मूला, ये सारी, ये के की वैल्यू वगैरह सब आपको ऑलरेडी मालूम है, बट कुछ चीजें जो नहीं मालूम है वो मेरा काम है आप तक मैं बताऊं कि रेस्ट पे होने चाहिए एंड पॉइंट चार्जेस होने चाहिए। कभी भी अगर Coulomb's Law लिखो तो ये दो पॉइंट्स भूल मत जाना, इसलिए मैं बार-बार इनको हाईलाइट करके बोल रहा हूं, अदरवाइज आपका इनकम्प्लीट लॉ बनता है। तो आई होप ये आपने लिख लिया है, पीछे आपने ये लिख ही लिया था। फोर्स के एक्सप्रेशन अब देखना, प्रोपोर्शनैलिटी से इक्वालिटी पे आते हैं। तो K की वैल्यू क्या होती है, तो K is the proportionality constant, also known as Coulomb's constant, है ना। इसमें आपको Coulomb's कांस्टेंट भी इसको बोलना है, ठीक है। तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, nine into ten to the power nine, ठीक है। प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट की वैल्यू भी आप में से बहुत सारे बच्चों को मालूम है। इसके यूनिट्स क्या होंगे ये आपको बताना है ना। तो यूनिट्स एंड डायमेंशंस एक चैप्टर होता है, उसमें अपन ने यूनिट्स निकालना, डायमेंशन निकालना, सब कुछ बहुत ही अच्छे से सीखा है। तो इसके यूनिट्स क्या होंगे देखना बच्चों, न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर, अगर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे तो newton into metre square divided by Coulomb square, तो newton metre square by coulomb square इसके यूनिट्स होते हैं। वैल्यू आपको यहाँ पे सामने दिख ही रही है Coulomb's कांस्टेंट की, यूनिट्स भी ध्यान में रखें, कूलम्ब कांस्टेंट के डायमेंशन भी ध्यान में रखें, है ना। अगर आपको Coulomb's कांस्टेंट के डायमेंशन में पूछूंगा अभी तो वो भी बताना है, लेकिन अभी फिलहाल आपको ये वाले, चलो यार पहले Coulomb's कांस्टेंट के डायमेंशन कौन बताएगा मुझे। यहां पे लाइव चैट में आपको आंसर करना है, डायमेंशनल फॉर्मूला वगैरह निकालना आता है। बाय द वे अपन ने यूनिट्स एंड डायमेंशंस का भी एक वन शॉट रिवीजन किया है। जो भी आपके इलेवेंथ के सारे टॉपिक्स हैं, अगर आपके इलेवेंथ में, अ, बैकलॉग बन गया है तो first of all it's a very natural thing, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका बहुत सारा पोर्शन इलेवेंथ का चला गया। फिफ्टी परसेंट भी अगर फिजिक्स में या किसी में भी बैकलॉग है इलेवेंथ में, वो, अ, ठीक किया जा सकता है, बशर्ते आप उसको एफर्ट मारे, है ना। तो एफर्ट कैसे मारने हैं आपको, आपको मैंने एक रिवीजन का सोर्स बता रखा है। I will write it down here also that it is tiny U R L dot com slash Jayant one six one, है ना। तो किसी ने अगर ये लिंक कभी यूज ही नहीं करी है तो उसको ये पता ही नहीं कि ये खजाना एग्जैक्टली क्या है, है ना। तो ये लिंक को आप यूज कर सकते हैं, uh, for your backlog of class eleventh and twelfth both, है ना। कि कोई ड्रॉपर है और उसका किसी का ट्वेल्थ का टॉपिक भी नहीं आता है, तो बहुत सारे वन शॉट रिविजन्स, बहुत सारे टॉपिक्स के लाइटनिंग रिविजन, जैसे थर्मल फिजिक्स आपने कभी पढ़ा है, थर्मल फिजिक्स आपने कभी हो सकता है पढ़ा है, लेकिन उसका लाइटनिंग रिवीजन यानी कि पूरे तीन घंटे में अपन ने थर्मल फिजिक्स को रिवाइज कर लिया था, बट रिवाइज किया था, है ना। अगर बेसिक से समझना है तो आपको उसका, अ, फुल सीरीज देखना पड़ेगा आरबीसी वाला, तो पूछ लेना, एक्सप्लोर करना इस लिंक को कैसे यूज करना है, पूछते रहना अपने दोस्तों से। और डायमेंशंस के आंसर देखने के लिए मैंने चैट को देखा है, तो आप में से, अ, सबसे पहले सही आंसर मुझे लगता है कि अनु यादव ने लिखा है, ठीक है। उसके बाद हर्षल और कीर्ति ने लिखा है। कई बच्चे ए इंटू टी पे फिर से आ गए हैं। बच्चों कूलम्ब के डायमेंशन नहीं पूछ रहे हम, हम इस पूरी एक्सप्रेशन के डायमेंशन पूछ रहे हैं। ये तो यूनिट है, ए और टी पे फिर से क्यों आ रहे हो आप लोग? के के डायमेंशंस के लिए आप देखो क्या यूज करोगे। सबसे पहले न्यूटन के dimensions, M L T minus two, force into mass into acceleration, तो मास इंटू एक्सेलरेशन न्यूटन हो गया। मीटर स्क्वायर यानी कि एल टू, है ना, capital L two and divided by Coulomb square है, तो कूलम्ब होता था A into T, current into time, तो ए स्क्वायर टी स्क्वायर, ठीक है। तो देखना यहाँ पे टी फोर बन रहा है, एल क्यूब बन रहा है, तो जिस किसी ने भी M one L three T minus four and A minus two लिखा है, बिल्कुल सही है। थोड़ा सा ध्यान से देख लेना, आई थिंक आपको दिख रहा होगा। Yes, M one L three T minus four A minus two, ये डायमेंशंस बनने चाहिए। क्या आपके भी यही आंसर आ रहे हैं बेटा? ठीक है, आई होप सभी को यूनिट्स एंड डायमेंशन लिखना आता है। इन केस किसी को नहीं आता, इन केस आप ये टॉपिक भूल चुके हैं तो आपको क्या करना है, अपना ये लिंक यूज करके सबसे पहले I think one shot revision उसी का होगा, उसके बाद एरर्स का, स्क्रू गेज का, वर्नियर कैलिपर का, ये सारे टॉपिक्स JEE के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इन केस आपको नहीं आते, आप कर सकते हैं कि एक सवा सवा घंटे के वन शॉट रिवीजन से। तो बच्चों चालू करते हैं कुछ और टाइप के क्वेश्चन जो आपको आ सकते हैं। Please focus here and let me know क्या मैग्नीट्यूड है हर एक चार्ज का, अगर इस तरह की एक वैल्यू आपको दे रखी है ना। क्वेश्चन को ध्यान से देखना थोड़ा।
और अगेन देखते हैं कि कैलकुलेशन करके सबसे पहले आंसर कौन लाता है। तो देखना यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिख के आप लोग आंसर करें उतना टाइम एग्जाम में भी नहीं होता है। एग्जाम में भी क्वेश्चन JEE में स्पेशली स्क्रीन पे आता है, सारे इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम में स्क्रीन पे क्वेश्चन आता है। आप क्वेश्चन को डायरेक्टली पढ़ के रफ में जैसे सॉल्व करते हैं वैसे ही सॉल्व करके पहले आंसर लाने पे, है ना, ध्यान देना है आपको, ये करना है। तो सबसे पहले देखना आपको क्या दे रखा है इन्फॉर्मेशन, दोनों आइडेंटिकल चार्जेस है, है ना। तो दोनों आइडेंटिकल चार्जेस है यानी कि क्यू और क्यू ले लेंगे तो रिपेल करेंगे एक दूसरे को, एंड फोर्स की मैग्नीट्यूड आपको दे रखी है तो डिस्टेंस भी दे रखा है, तो कितना क्यू का वैल्यू होगा यही पूछा है क्वेश्चन में। तो आपको क्या लिखना है, इक्वेशन ऑफ Coulomb's Law, है ना। तो K Q square divided by R square हो जाएगा ये, है ना। और इसमें फोर्स का मैग्नीट्यूड 2.5 न्यूटन, के का वैल्यू जो कि nine into ten to power nine है, क्यू का वैल्यू पता नहीं है, आर का वैल्यू 3 स्क्वायर लिखना है, ठीक है। इससे आपको क्यू का वैल्यू कैलकुलेट करके जल्दी से लाइव चैट में आंसर करना है। अभी तक बहुत सारे बच्चों ने आंसर नहीं किया है, कुछ बच्चे अपने बिल्कुल लास्ट ईयर से पढ़ रहे हैं, मतलब कि वो इलेवेंथ में ही इतने धुआंधार हो गए, इतने फास्ट हो गए कि अभी उनको बहुत जल्दी आंसर करने को होता है। तो 9 और 3 स्क्वायर आप कैंसिल कर सकते हैं, एंड क्यू की वैल्यू को अगर आप कैलकुलेट करें तो 25, अगर मैं ये डेसिमल हटा देता हूँ तो यू कैन राइट 25 divided by ten to the power 10, है ना। टेन टू द पावर 9 में एक 10 और एडजस्ट हो जाएगा, तो अंडर रूट ऑफ 25 इज 5, और 5 वाला वैसे दो ऑप्शन है, है ना। तो आपको क्या लगता है 5 वाले यहाँ पे दो ऑप्शन है। I think there is a typing mistake here, और आपको क्या होना चाहिए उस केस में थोड़ा सा, हाँ आई थिंक ये 5 माइक्रोकुलम की जगह 50 माइक्रोकुलम लिख दिया है। तो ये 5 माइक्रोकुलम एक ऑप्शन में दे रहा हूँ, एक 50 माइक्रोकुलम एक ऑप्शन दे रहा हूँ। तो फिर से सोच के बताना, कई बच्चों ने इसको ए लिख दिया था जल्दी से, हेलो, बहुत सारे बच्चों ने इसको शुरू में ए लिख दिया था और उसके ऊपर वाले का आंसर को देख के सब भी ए लिखे जा रहे थे। ऐसे नहीं करना है, है ना। कितने सारे बच्चों ने ए लिखा था, बहुत सारे बच्चों ने, है ना। हर साल बच्चों क्वेश्चन भी चेंज होते हैं by the way, in case you don't know, आप 1 डॉट हो, 2 डॉट हो, 3 डॉट हो, सारे सेशंस देख लेना, हर बार क्वेश्चन कुछ ना कुछ तो अलग होते हैं, ठीक है। तो रट के मत आओ, वो आंसर रट के मत आओ please. And B I think is the correct answer. जिस तरह से मैंने आ, दोनों के बीच में सेम वैल्यू थी तो थोड़ा सा चेंज कर दिया, बट देखोगे आप 5 into ten to power minus five या फिर 50 into ten to power minus six, तो ten to power minus six क्या चीज होती है, माइक्रो, है ना, माइक्रोमीटर। इस तरह से आप जो भी ten to power minus six order होते हैं उसका माइक्रो कुलम बोलेंगे इस केस में। And B is the correct answer for this question. All clear, all okay, all great, सब मजेदार। कई बच्चों ने सी भी लिख दिया था बट अभी सी को मैंने चेंज किया है तो आपको बी आंसर कर देना है, ठीक है।
क्या लगता है कि इस क्वेश्चन में आप आंसर कर पाएंगे? तो मुझे लगता है ये वाला क्वेश्चन आप आंसर कर पाएंगे बच्चों। ये वाला क्वेश्चन मैं होमवर्क क्वेश्चन वन दे रहा हूं, ठीक है। इस तरह के कुछ क्वेश्चन जो मैं होमवर्क में दूंगा, हो सकता है नहीं भी हो सकता है कि हम JEE live daily Abhyas में करें। तो आप आ जाइए इस क्वेश्चन पे, ये नया क्वेश्चन है, ये अलग टाइप का क्वेश्चन है और we have our Abhyas sessions happening every day. JEE live daily Abhyas क्या चीज़ है कि आपको पता होगा कि कैसे हम लोग अपने चैनल पे लास्ट ईयर जेपीपीज करते थे, डी, पीवाई क्यूज करते थे, in fact last to last year DPPs करते थे और वन डॉट ओ में पहले साल में हम लोग क्विजेस भी करते थे। तो इन सभी को हमने हर साल चेंज किया है और इस साल और अमेजिंगनेस के साथ हमने अभ्यास को भी लॉन्च किया है, जो कि आपको फर्स्ट लिंक दिख रही है डिस्क्रिप्शन में, उस पर रजिस्टर करके मिल जाएगा, है ना। उसके notes भी मिल जाएंगे, उसके, आ, वीडियोस भी मिल जाएंगे, वीडियो सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे। बट लाइव अगर आप, आप अटेंड करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। Abhyas sessions are meant to be attended live, ताकि आपकी परफॉर्मेंस को हम सामने देख पाएं। आप में से बहुत सारे बच्चे नए हैं इस साल, आ, मेरे से पहले आपने नहीं पढ़ा है, कुछ इलेवेंथ में होने के बावजूद भी आप लोग मुझसे पढ़ रहे थे, बट कुछ बच्चे नए भी हैं आप में से जो कि इस साल पढ़ रहे हैं, तो डेफिनेटली आप लोग अभ्यास करना चालू करें, ठीक है। तो आपका JEE live daily हर दिन हो रहा है। आप अगर ट्वेल्थ में हैं, ड्रॉपर है, ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट है, आपका हर दिन JEE live daily हो रहा है। ऐसा मत सोचना कि ट्यूसडे थर्सडे फ्राइडे हो रहा है, मंडे वेंसडे और सॉरी ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे तो लेक्चर्स हो रहे हैं यूट्यूब पे, मंडे वेंसडे फ्राइडे आपके एम डब्ल्यू एफ को अभ्यास सेशंस हो रहे हैं, है ना। तो हमने एम डब्ल्यू ले लिया है, एफ भी ले लिया है, फिर से मंडे को अपन आएंगे, ठीक है। बाय द वे इस क्वेश्चन का आंसर अगर आपका डी आया है, बाय द वे अगर आपका आंसर डी आ चुका है then you are right. A और डी में कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे कुछ बच्चे ए भी लिख पा रहे हैं, बट डी और ए में देखना सटल डिफरेंस है, ध्यान देना क्या डिफरेंस है। तो कभी-कभी हम ग्रेविटेशनल फोर्स को भी दिमाग में रखेंगे। याद है आपको लास्ट अभ्यास सेशन में ही, इनफैक्ट पहले अभ्यास सेशन में ही हमने ग्रेविटेशनल फोर्स, न्यूक्लियर फोर्सेस की भी बातें करी थी, कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस भी किए थे हमने। वो एक घंटे में शायद बीस सवाल कर लिए थे बच्चों, तो बहुत इंटरेस्टिंग है ये सारे सवाल, आप लोग जरूर देखना। लेक्चर वन के पीडीएफ में, लेक्चर वन के notes में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो देखना कैसे आप ग्रेविटेशनल फोर्स निकालेंगे बिटवीन टू इलेक्ट्रॉन्स, है ना। इलेक्ट्रॉन्स का मास मालूम है क्या हमें? इलेक्ट्रॉन्स का मास मालूम है तो G M one M two by R square, law of gravitation, universal law. तो जी की वैल्यू होती है six point six seven into ten to the power minus eleven, है ना। और इलेक्ट्रॉन के मास की वैल्यू होती है nine point one into ten to the power minus thirty one K Gs. Sir क्या हमें ये वैल्यूज याद रखनी है? तो मेरा काउंटर क्वेश्चन सुनना, क्या आप इंजीनियर बनना चाहते हैं? बीइंग एन इंजीनियर अगर आपको इलेक्ट्रॉन का मास नहीं आता होगा तो कितनी आ, गंदी बात होगी, है ना। तो ये मास तो आपको इतने सारे क्वेश्चन आप करोगे, ग्रेविटेशन के भी ऑलरेडी किए होंगे, चलो electrostatics के आप करोगे तो याद हो जाएंगे। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के Q square divided by R square, और के की वैल्यू nine into ten to the power nine, Q की value one point six ten to the power minus nineteen coulomb, है ना। ये सारी वैल्यूज हमने देखी हैं। आर की वैल्यू क्वेश्चन में नहीं दी है, आर को आप इग्नोर भी कर सकते हो, आर को वन मीटर भी ले सकते हो, क्योंकि आपको क्या पूछा है, इन दोनों का रेशियो है ना, कि ये सेम डिस्टेंस पे है या सम डिस्टेंस पे है। तो अगर आप इनका रेशियो लोगे तो हम क्या लेते हैं बेटा, ratio of F G by F E. हो सकता है आपने उल्टा ले लिया हो किसी ने, तो ये ऑर्डर तभी आएगा जब आपने, आ, पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक ले लिया लेकिन आपको ग्रेविटेशन लेना है, ठीक है। और देखना एग्जैक्ट ऑर्डर भी थोड़ा सा पता लगाते हैं ताकि आपको पता चले कि ग्रेविटेशनल फोर्स कितना वीक फोर्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कितना स्ट्रांग होता है as compare to gravitational force. तो between same two particles electron electron, gravitational force की वैल्यू किस ऑर्डर में आ रही है, तो टेन की power minus eleven into ten to the power minus sixty two, है ना, थर्टी वन को स्क्वायर कर दिया। और इसको अगर मैं देखूं टेन की पावर नाइन, टेन की पावर माइनस अड़तीस, है ना, नाइनटीन का माइनस थर्टी एट आप कर देंगे। तो अगर ये कैलकुलेशन लगाएंगे सेवेंटी थ्री, आ, सेवेंटी थ्री में आप ट्वेंटी नाइन को एडजस्ट करें, है ना, तो ten to the power seventy three plus twenty nine, मैं डेफिनेटली बोल सकता हूं कि किस ऑर्डर में आएगा ना, ten to the power minus forty four के ऑर्डर में आ रहा है और ten to the power minus forty four minus forty three similar order है। तो आपको सिर्फ ऑर्डर चेक करना है, आपको एग्जैक्ट वैल्यू भी इनफैक्ट नहीं निकालनी चाहिए। अगर आप रेशियो वाले क्वेश्चंस jee main में देखेंगे कितनी बार आते हैं, बहुत सारे, मतलब ऑलमोस्ट jee main के वन थर्ड क्वेश्चन रेशियो वाले क्वेश्चंस होते हैं। और रेशियो वाले क्वेश्चन में एक सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है कि किसका रेशियो किसके साथ लेना है। तो gravity divided by electrostatic will be a ratio which is very small, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत वीक फोर्स होता है। पूरे यूनिवर्स में सबसे वीकेस्ट फोर्स कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स। उसके बाद क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। उसके बाद क्या है? Nuclear force. आपको याद होगा पहले अभ्यास में अपन इस तरह के क्वेश्चंस भी किए थे। अभी मैग्नीट्यूड बेस्ड क्वेश्चंस कर रहे हैं, उस समय कंसेप्चुअल क्वेश्चंस किए थे। यस, तो it is very important to come to these sessions also if you are sincere and serious about JEE, है ना। स्पेशली JEE के लिए अगर आप सीरियस हैं तो अभ्यास सेशंस आपको मिस नहीं करने हैं। आपके हर हफ्ते छह घंटे क्लासेस हो रही है बेटा, ये मत सोचना कि तीन ही घंटे क्लासेस हो रही है। और तीन घंटे भी अगर होती है तो आप सिर्फ थ्योरी थ्योरी जान के एक बार वो कॉन्फिडेंस कैसे लाओगे, तो प्रैक्टिस अभ्यास करना बहुत जरूरी है। ठीक है बच्चा, ऑल राइट, ओके, जो भी है forty two, forty three, forty four उस ऑर्डर में आ जाएगा। तो आ जाइए फिर से Coulomb's कांस्टेंट की बात करते हैं बच्चों। Coulomb's कांस्टेंट के की हमने वैल्यू निकाली है, है ना। K is also known as Coulomb's constant. K को कैसे मेजर किया सर, ये वैल्यू कैसे आई, इतनी प्रिसाइज वैल्यू कैसे आई? तो एक्चुअल वैल्यू थोड़ी सी अलग होती है, देखना यहाँ पे eight point nine eight seven double five into ten to power nine होती है। बट वही बात है कि हम अप्रॉक्सीमेशंस काफी अच्छे से ले लेते हैं, राउंडिंग ऑफ इजीली कर लेते हैं, तो इस वैल्यू को हम ऐसे ही याद रखते हैं।
ऑल्दो एक्सपेरिमेंटली जो वैल्यू डिराइव करी है वो कितनी करी है, वो आपने 8.98 कुछ करी है, तो उसको 9 लिख देंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। डायमेंशंस ऑफ के पे अपन ने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है, तो के के डायमेंशंस हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। तो आ जाते हैं बच्चों एक और चीज पे जो कि इंपॉर्टेंट है, permittivity of free space. Now अब ये के वाली वैल्यू तो आपको शायद क्लास टेंथ में भी मालूम होती है, कई सारे स्टेट बोर्ड्स हैं, सीबीएसई बोर्ड में भी मैं अगर याद करूं तो टेंथ क्लास में भी ये एक्सप्रेशन आप सीख चुके होते हैं, ठीक है। बट आप लोग अब class 12 में हैं तो ध्यान दीजिएगा कि के को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं one by four pi epsilon naught. अब ये एप्सिलॉन नॉट क्या चीज है, या ये इस तरह का एक वेरिएबल है, हो सकता है आपको ये भी नहीं मालूम हो। तो ये एक ग्रीक अल्फाबेट है बच्चों, इसको हम बोलते हैं एप्सिलॉन, है ना। क्या बोलेंगे साथ में बोलना, एप्सिलॉन, है ना। और आप में से कई बच्चे होंगे कि अबे पता है इतना तो हमें, है ना। तो ग्रीक अल्फाबेट्स आपको अल्फा बीटा गामा ये सब मालूम होंगे, उनमें एक और होता है एप्सिलॉन। और परमिटिविटी, ये, ये वर्ड लिख देना, हेडिंग बना देना बेटा, permittivity of free space. In fact इसको मेरे साथ एक बार बोलना भी, परमिटिविटी, क्योंकि पहली बार बोलने में ये टंग ट्विस्टर की तरह वर्क करता है। तो परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, है ना। फ्री स्पेस क्या चीज है? फ्री स्पेस यानी कि वैक्यूम, है ना। तो हम यहाँ पे वैक्यूम की बात करेंगे, पहले एयर की बात करेंगे, फिर अलग-अलग मीडियम की भी बात करेंगे। तो epsilon naught is nothing but permittivity, बोलो साथ में, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस और वैक्यूम। समझ में आ रहा है? तो एप्सिलॉन नॉट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कांस्टेंट है। एप्सिलॉन नॉट की अगर अपन वैल्यू निकालनी चाहें तो यहां से देखना k is equal to one by four pi epsilon naught लिखा है अपन ने, है ना, कि इसकी जगह पे अपन ये भी लिखेंगे, है ना। अभी तक ये लिखते आए हम, क्वेश्चंस भी करें कुछ, ये भी लिखने लगेंगे बच्चों one by four pi epsilon naught. तो अपन लिख सकते हैं epsilon naught is nothing but one by four pi k, है ना, वन बाय फोर पाई के। तो जब के की वैल्यू इसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे, के जो कि यूनिवर्स, अ, जो एक्सपेरिमेंटली डिराइव हुआ है, के की वैल्यू अगर अपन निकालेंगे तो एप्सिलॉन नॉट की देखना ये वैल्यू आती है बच्चों, ध्यान देना, 8.854 into ten to the power minus twelve, ठीक है। एप्सिलॉन नॉट एक कांस्टेंट है, एप्सिलॉन नॉट का नाम है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस या परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम। और एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू पे आते हैं तो वो हो जाएगी वन बाय फोर पाई के, क्योंकि k is equal to one by four pi epsilon naught. समझ आ रही बातें? तो वन बाय फोर पाई के को जब कैलकुलेट करेंगे आप तो eight point eight five four into ten to the power minus twelve इस तरह से आता है रेसिप्रोकल, इसलिए पावर में माइनस आ जाता है, ध्यान रखना। और इसके यूनिट्स कोई बता सकता है जल्दी से लाइव चैट में और इसे लिख सकता है फटाफट से, तो बताना यूनिट्स इसके लाइव चैट में। यस बच्चों, हाँ, अरे वेरी नाइस यार। तो ब्रेनोवेशन नाम से एक बच्चा है जिसने यूनिट्स ऑलरेडी लिख दिए हैं, वेरी नाइस वेरी नाइस, ठीक है। तो yes, the units you are all mentioning is absolutely correct. Coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर, है ना। तो आपने थोड़ी देर पहले देखा होगा कि अपन ने एप्सिलॉन नॉट के, सॉरी, के के जो डायमेंशंस लिखे थे या जो के के यूनिट्स लिखे थे उसी को उल्टा कर देना है बच्चों। तो क्या उल्टा हो जाएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर डिनोमिनेटर में आ जाएगा, कूलम्ब स्क्वायर न्यूमरेटर में आ जाएगा। बात क्लियर है? Is all okay, all amazing, ठीक है। और कैसे ये वैल्यू आई, तो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं जो कूलम ने खुद ने किए हैं, इस वजह से कूलम्स कांस्टेंट बोलते हैं, कूलम के नाम पे ये कांस्टेंट है, उसका योगदान इसमें बहुत रहा है, ठीक है। चलिए, अगर मैं आपको पूछूँ कि कूलम्स कांस्टेंट के या एप्सिलॉन नॉट के, है ना, अभी आपको मैं अगर पूछूँ कि एप्सिलॉन नॉट का असल में मतलब क्या है, है ना, what is this, what is this permittivity, है ना, आपके दिमाग में ये चीज आना चाहिए बच्चों। आपको कोई चीज बोल दी गई है और उसे आपने मान लिया गया है, ऐसे तो आ, JEE की पढ़ाई तो क्या मतलब कोई भी पढ़ाई नहीं होनी चाहिए दुनिया में। तो परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस है क्या चीज, और ये सवाल एक्चुअली बहुत लोगों के मन में आता है, बट बहुत सारी बुक्स में, बहुत सारे अच्छे लेक्चर्स में भी एड्रेस नहीं होता है। तो आई टेल यू कि परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस में परमिटिविटी वर्ड का मतलब क्या होता है। अगर इसको ब्रेक डाउन करें, परमिटिविटी वर्ड को अगर अपन ट्राई टू ब्रेक डाउन करें, तो इसमें एक वर्ड आता है परमिट करना, है ना। परमिट कितना कर पाता है वैक्यूम, परमिट कितना कर पाता है कोई भी और मीडियम, वो डिपेंड करेगा देखो बहुत सारे फैक्टर्स पे। So let's try to understand what is the permittivity and how permittivity of another medium can be calculated. तो ध्यान देना, यहाँ पे कुछ भी लिखना नहीं है आपको, एक बार ध्यान देना है कि आपको परमिटिविटी को अगर डिफाइन करना है सिंपल शब्दों में, तो आप बोल सकते हैं कि भाई कितना कोई भी मीडियम अलाउ करता है अपने थ्रू इलेक्ट्रिक फील्ड को, है ना, अपने थ्रू कितना भी कोई मीडियम अलाउ कर सकता है, कोई मीडियम बोल सकता है कि नहीं इतना इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे थ्रू अलाउ नहीं होना चाहिए। तो किसी भी मटेरियल पे डिपेंड करता है कि उसके थ्रू कितना इलेक्ट्रिक फील्ड अलाउड होता है, है ना। You can write it like this, how well the medium allows और परमिट्स इलेक्ट्रिक फील्ड थ्रू इट, है ना। तो हो सक-, हो क्या सकता है कि कोई कोई मीडियम होंगे थोड़े से डिफिकल्ट होंगे, जिनमें बीच में अगर अपन ने चार्ज रख दिया है ना, ये एक विजुअलाइजेशन है जिसमें आपने चार्ज रख दिया है और इसके आसपास का मीडियम इसे अलाउ कर रहा है ना, तो अगर अच्छे से अलाउ करेगा तो अच्छी परमिटिविटी है, अगर उतना वेल अलाउ नहीं कर पा रहा है क्योंकि मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट उस मीडियम का अलग तरह का हो सकता है, तो आप उसको जज कर सकते हैं एक नंबर से एप्सिलॉन। बात समझ में आ रही? थोड़ा बहुत आइडिया आपको आ रहा होगा। तो ये लिख लेना, इनफैक्ट ये दो लाइन ही आप लिख देंगे तो बहुत अच्छे से आपके दिमाग में बैठ जाएगी कि हाउ वेल, कितना अच्छे से कोई भी मीडियम अलाउ करता है। ये एक और वर्ड है परमिट करता है, उसी से परमिटिविटी वर्ड भी आता है। और यस, कितना अच्छे से अलाउ कर पाता है इलेक्ट्रिक फील्ड को, है ना। तो अपन देखेंगे अगले ही लेक्चर्स में इलेक्ट्रिक फील्ड का कंसेप्ट भी, कि वो कैसे पास कर पाता है, इजीली पास कर पाता है या नहीं कर पाता है ना। तो ये एक्चुअल में एक और डेफिनेशन आप इसकी ऐसे लिख सकते हो, है ना, बट ये वाली आपको थोड़ा सा समझने में हो सकता है अभी दिक्कत हो। देखना, let's go through it. Measure of electric polarizability of the material, है ना, कि जो भी मटेरियल है, जो भी हो सकता है डाइलेक्ट्रिक है, ग्लास मटेरियल है, वाटर है, ऑयल है, या अल्टीमेटली वैक्यूम है, कोई भी मटेरियल है, उसकी कितनी इलेक्ट्रिक पोलराइजेबिलिटी है। तो ये पोलराइजेबिलिटी या पोल्स, डाइपोल्स की अगर अपन बात करें, उस पर अपन ने डिस्कशन अभी तक नहीं किया, बट इलेक्ट्रिक डाइपोल्स अगर आप जानते हैं ना कि किसी भी मीडियम में कितना इजीली पोलराइज हो जाता है। जैसे वाटर की बात करें तो वाटर के मॉलिक्यूल्स पोलर नेचर के होते हैं, H प्लस O माइनस, है ना, इस तरह से उन पे partial positive partial negative charges आ जाते हैं। तो उसी तरह से कोई भी मीडियम हो सकता है कि इजीली पोलराइज हो पाए, और अगर ऐसा होता है तो उसमें उसकी परमिटिविटी ज़्यादा होगी, कि कितना अच्छे से वो अलाउ कर पाता है इलेक्ट्रिक फील्ड को, वो ज़्यादा होगा, है ना। तो ये कुछ शब्दों से मैंने आपको बताया कि परमिटिविटी का आइडिया क्या है। आपको हो सके तो इनको लिखना है, हो सके तो इसको छोड़ देना है, मतलब ये कोई कंपल्शन नहीं, क्योंकि यूजुअली परमिटिविटी को समझे बिना ही आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। बट मेरा ये मानना है कि परमिटिविटी वर्ड अगर आया है तो आपका ये एक, आ, आपके दिमाग में ये एक चीज़ आनी चाहिए कि भाई इसका असल में मतलब क्या है। तो देखना अपन आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, दोबारा समझते हैं कि permittivity is nothing but measure of an electric polarizability of the material of the medium, कि भाई कोई भी मटेरियल उसमें कितना इलेक्ट्रिक पोलराइजेबिलिटी हो सकता है, डाइपोल्स इजीली बन सकते हैं, नहीं बन सकते हैं, तो उस पर एक डिटेल डिस्कशन ऑब्वियसली हम करेंगे कैपेसिटर चैप्टर में। बट सिंपल शब्दों में अगर लेमैन लैंग्वेज में अपन बोलें तो हमने बोल दिया था कि how well the medium allows या permits electric field to pass through it, है ना, कितने अच्छे से कोई मीडियम अपने थ्रू इलेक्ट्रिक फील्ड को जाने दे सकता है या रोक सकता है, वही परमिटिविटी का असली मतलब है। बात समझ में आ गई। और परमिटिविटी का सिंबल, उसकी वैल्यू आई होप आपने पीछे पेज पे लिख ली है, अगर नहीं लिखी है तो ये वैल्यूज लिख लेना। परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस बहुत बार आप देखोगे पूरे electrostatics में ही नहीं, आगे चल के पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में भी परमिटिविटी एंड इसका एक भाई और आएगा परमिएबिलिटी, है ना। तो दोनों मतलब सिमिलर कंसेप्ट है, इसलिए एक को समझने में अपन थोड़ा सा टाइम लगा रहे ताकि दूसरे वाले को इजीली समझ सके। बच्चों देखना यहाँ पे एक और चीज आप लिख सकते हैं कि असल में परमिटिविटी की वैल्यू डिपेंड करेगी एटॉमिक या मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर पे। मीडियम में हो सकता है कि आपके जो मॉलिक्यूल्स है वो डाइपोल्स की फॉर्म में हो, मीडियम के मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं कि भाई या एटम्स हो सकते हैं डाइपोल कैरेक्टरिस्टिक में हो ही ना। तो अल्टीमेटली हम उसे डाइपोल जब समझ जाएंगे, जब बहुत थोड़ा सा अपना electrostatics आगे बढ़ जाएगा, तो हमें कैपेसिटर चैप्टर में भी पोलराइजेबिलिटी वगैरह इस तरह के शब्द अच्छे से समझ में आएंगे, आई एम श्योर। बट अभी के लिए एक आइडिया मात्र है ना, हो सके तो ये वाला स्टेटमेंट लिख लेना कि कितना अच्छे से अलाउ करता है किसी भी मीडियम के थ्रू इलेक्ट्रिक फील्ड को, ठीक है। तो एप्सिलॉन नॉट वैक्यूम के लिए वैल्यू है, permittivity of free space vacuum के लिए होती है, और देखना दूसरे मीडियम के लिए क्या होती है। तो एक हेडिंग इस पॉइंट पे बना ही लेना बच्चों, permittivity of a medium, permittivity of any medium, है ना। डायमेंशंस ऑफ परमिटिविटी भी डिस्कस कर लें क्या? हाँ यार ये भी कर ही लेते हैं। Before we come to permittivity of any medium, एक ये क्वेश्चन को भी देखना कौन आंसर करता है, थोड़ा सा आपकी अटेंटिवनेस की जांच हो जाएगी यहाँ पे कि कितने बच्चे यहाँ पे क्लास में अटेंशन दे रहे हैं। दे रहे तो अच्छी बात है, नहीं दे रहे कोई बात नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। चलिए, तो परमिटिविटी के डायमेंशंस हमने यूनिट्स डिस्कस किए, डायमेंशंस डिस्कस नहीं किए, बट परमिटिविटी की अगर अपन डायमेंशंस की बात करें तो हम बोल सकते हैं डेफिनेटली के के जो डायमेंशन थे उसके इनवर्स डायमेंशंस इसके होंगे, ठीक है। तो जिसने भी ए लिखा है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर आपको याद हो के के डायमेंशंस अपन ने M L three T minus, ये के के डायमेंशंस है, है ना, बी वालों ये के के डायमेंशन है, के के इनवर्स डायमेंशन जिसने भी लिखे हैं, ए अगर आपने लिखा है तो बिल्कुल सही किया, आप अटेंटिव हैं क्लास में, थोड़ा सा अटेंटिव रहना बहुत जरूरी है, इसलिए बीच बीच में कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो परमेबिलिटी का कंसेप्ट आपने वैक्यूम के लिए देखा, देखना किसी और मटेरियल के लिए परमिटिविटी कैसे लिख सकते हैं। ध्यान देना बच्चा कि if epsilon naught is the permittivity of vacuum या free space, then what is the permittivity of any other medium, है ना, और उसको कैसे एक्सप्रेस करते हैं हम। तो परमिटिविटी ऑफ एनी मीडियम एक बार देख लेना, permittivity of any medium is equal to epsilon R into epsilon naught, है ना। अपन इस तरह से लिखते हैं epsilon R into epsilon naught, where epsilon R क्या चीज है, तो epsilon R is nothing but relative permittivity, है ना। तो epsilon R into epsilon naught कर रहे हैं अपन यहाँ पे। ये कंसेप्ट बहुत सिमिलर है to the concept of relative density, है ना। यहाँ पे एक रिलेटिव परमिटिविटी आपको वर्ड दिख रहा है, which is a simple concept, just like, just like your relative density, है ना। रिलेटिव डेंसिटी का कंसेप्ट आपने सीखा है क्या छोटी क्लासेस में? क्या होता है रिलेटिव डेंसिटी? किसी भी ऑब्जेक्ट का डेंसिटी अगर लिखना है तो आप उसको बोल सकते हो relative density multiplied by density of water, है ना। एग्जाम्पल अगर अपन लेते हैं तो हमेशा मर्क्यूरी की रिलेटिव डेंसिटी का एग्जाम्पल लेना बेस्ट होता है। तो मर्क्यूरी की रिलेटिव डेंसिटी आपको कितनी बोलते हैं? मर्क्यूरी की रिलेटिव डेंसिटी आपको बोलते हैं 13.6, यानी कि 13.6 इंटू वाटर की डेंसिटी अगर अपन मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके एग्जैक्ट आपको डेंसिटी मर्क्यूरी की मिलेगी, है ना, जो कि इतने केजीज पर मीटर क्यूब होती है ना। 13.6 गुना होता है, हेवियर होता है एज कंपेयर टू वाटर। तो उसी तरह से बच्चों रिलेटिव परमिटिविटी एक कंसेप्ट है, एप्सिलॉन आर से इसको डिनोट करते हैं, या फिर आप इसे के से भी डिनोट करते हैं, तो दो तरीके से इसको डिनोट करते हैं, दोनों ही लिख लेना, इनफैक्ट दोनों ही लिख लेना, क्योंकि आपको एप्सिलॉन आर ऐसे तो लिखना है ये relative dense, relative permittivity, but के से भी लिखना है क्योंकि के कई बार डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है, ये करके आपको बहुत सारे जगह पे लिखा होगा, है ना। तो या तो के लिख सकते हैं या फिर एप्सिलॉन आर लिख सकते हैं। है क्या चीज है ये? कुछ भी नहीं है बच्चों। अगर मैं आपको एप्सिलॉन आर या के के डायमेंशंस पूछूँ, है ना, अभी यहाँ पे एक चीज मैं आपको पूछ रहा हूं कि भाई के या एप्सिलॉन आर के फॉर्मूला क्या होगा, डायमेंशन क्या होगा, तो आप उसे ऐसे लिखेंगे। तो बेसिकली ये एक रेशियो है, है ना, this is a ratio, so this should be unitless, dimensionless, है ना। ये चीज होगी यूनिटलेस और डायमेंशनलेस, ठीक है। और ये कंसेप्ट कैसा है? ये कंसेप्ट है रिलेटिव डेंसिटी जैसा कंसेप्ट। जैसे हम बोलते थे मर्क्यूरी की रिलेटिव डेंसिटी है 13.6, तो मर्क्यूरी की रिलेटिव डेंसिटी में कोई यूनिट्स नहीं लिखते थे अपन। रिलेटिव डेंसिटी मतलब एक रेशियो होता है, epsilon R epsilon naught by, sorry epsilon by epsilon naught आप लिख सकते हैं, के को भी आप एप्सिलॉन बाय एप्सिलॉन नॉट लिख सकते हैं। एक ही चीज है जिसके दो नाम है, तो नोट जरूर कर लेना फॉर्मूला एंड दोनों नाम है ना, रिलेटिव परमिटिविटी या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, रिलेटिव परमिटिविटी या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक है। <clears throat> ओके, ये लिखा आपने फॉर्मूला। तो देखना ये फॉर्मूला अपना मेन है, अदरवाइज बाकी सारी डिटेल्स जो है वो थोड़ी सी आपको यहाँ पे मैं आ, आइडिया देने के लिए बता रहा हूँ कि के का जो वैल्यू है, अब जैसे ये रेशियो है तो इसके यूनिट्स तो होंगी नहीं, बट कुछ तो वैल्यूज होंगी, न्यूमेरिकल वैल्यू होगी। तो वन से इन्फिनिटी के बीच में लाई करता है ना। के की जो वैल्यू है हमेशा वन से ज्यादा होगी। वन किस केस में होगी, गेस करके देखो, वन किस केस में होगी, जब वैक्यूम होगा, है ना। वन होती है एग्जैक्टली फॉर वैक्यूम, और एयर के लिए भी आप बोल सकते हो ऑलमोस्ट वन है, है ना। एयर के केस में भी ये ऑलमोस्ट वन है। के एक रेशियो है, एक फैक्टर है जिसमें वन वैल्यू होती है वैक्यूम के लिए, और कंडक्टर्स के लिए अपन ये बाद में पढ़ेंगे जब हम, मैंने जैसे बोला ना कंडक्टर्स का एक कंसेप्ट अपन ने पिछली अभ्यास में भी किया था, लेक्चर टू के बाद जो अभ्यास करी थी उसमें अपन ने कंडक्टर का थोड़ा सा एक आ, आइडिया लिया था, और आइडियाज हमको लेना ही पड़ेगा गॉसेज लॉ में ना, क्योंकि गॉसेज लॉ में लास्ट लेक्चर कंडक्टर्स का होता है। तो वन से इन्फिनिटी के बीच में इसकी वैल्यू होगी, अपर लिमिट क्या होगी इसकी, इन्फिनिटी, है ना। इन्फिनिटी हो नहीं सकती एग्जैक्टली क्योंकि वो आइडियल केस हो जाएगा कंडक्टर के केस में, बट यस आप बोल सकते हैं कि के की value greater than equal to one होगी, ठीक है। यानी कि एप्सिलॉन सभी मीडियम का एप्सिलॉन नॉट वैक्यूम के कंपैरिजन में ज्यादा ही होगा। अब देखना इसको भी थोड़ा सा फील लेना है ना, मतलब ये फॉर्मूला आपने लिखा, ये एक रेंज लिख दी, बट इसकी एक फील लेना कि किसी भी और मीडियम का वैक्यूम के कंपैरिजन में ज्यादा पोलराइजेबिलिटी है। मैं अगर वाटर की बात करूं यहां पे, तो वाटर के लिए एप्सिलॉन आर या के की वैल्यू होती है 81, है ना। ध्यान देना, वाटर के लिए ये वैल्यू जैसे होती है 81, है ना, आपको याद नहीं रखनी, बट दिमाग लगाओ कि 81 टाइम्स ज्यादा पोलराइजेबल है वाटर, क्योंकि वैक्यूम में तो कुछ भी नहीं है, लेकिन वाटर के मॉलिक्यूल्स के थ्रू जब कोई इलेक्ट्रिक फील्ड ट्रैवल करता है तो वहाँ पे अपन क्या लिखेंगे कि उसकी पोलराइजेबिलिटी वैक्यूम के कंपैरिजन में ज्यादा है, वहाँ पे डायपोल ज्यादा बनेंगे और इस तरह से मटेरियल स्पेसिफिक प्रॉपर्टी है। तो आई होप आपको के का या रिलेटिव परमिटिविटी का कंसेप्ट भी समझ में आया, ठीक है। रिलेटिव परमिटिविटी या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इसी एक चीज के दो नाम हैं, और ये एक छोटा सा फॉर्मूला बस लिख दो। इस फॉर्मूले को अगर आप एक सिचुएशन में अप्लाई करेंगे तो आपको कुछ और समझ में आएगा, है ना। Let's apply this in one more situation, आपको थोड़ा सा ये और आइडिया मिलेगा यहाँ पे कि ओके परमिटिविटी या रिलेटिव परमिटिविटी दोनों में क्या डिफरेंस है। तो क्या लगता है बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? हेलो, नहीं समझ में आया? इसको लगा के देखो आयुष, आपको डेफिनेटली समझ में आएगा। नहीं, इसको एक क्वेश्चन में लगा के देखना, कोई भी चीज़ जब नहीं होती है उसको समझने के लिए एक थ्योरी एंड एक क्वेश्चन भी इनफ होता है। और एक अभ्यास में आप लोग आने की आदत जरूर डालें, क्योंकि ऑलरेडी देखो ऐसा होने लग जाएगा। अभी दो तीन लेक्चर में तो बहुत ही मतलब यू नो जेनेरिक बातें करी है अपन ने, बेसिक बातें करी है, बट अगले दो तीन लेक्चर में ही लेवल थोड़ा सा बढ़ जाएगा electrostatics से, आफ्टर ऑल वो भी JEE लेवल का, तो वो लेवल तक बने रहे हम, उसके लिए अभ्यास रेगुलरली करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको। तो thank you for not writing C, कुछ बच्चे अभी भी सी लिख रहे हैं, नालायक हैं वो थोड़े, बट ध्यान दे बेटा कैसे आपको फॉर्मूला लगाना है। तो what is being told to you कि परमिटिविटी ऑफ वाटर कितना है ना, तो परमिटिविटी ऑफ किसी भी medium is equal to K times permittivity of vacuum. ये एक फॉर्मूला मैंने आपको जस्ट बताया। तो परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम की वैल्यू भी आपको थोड़ी देर पहले यहाँ पे ये वाली बता दी थी, बट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इज 81 है। तो व्हाट इज 81? 81 इज दिस के वैल्यू। तो ए आंसर आपने किया, बिल्कुल सही आंसर किया जिसने भी ए किया कि 8.854 इंटू टेन टू पावर माइनस ट्वेल्व तो था ही वैक्यूम का, बट उसका 81 टाइम्स हो गया। जैसे रिलेटिव डेंसिटी होता था कि रिलेटिव डेंसिटी मर्क्यूरी का है 13.6 टाइम्स वाटर, तो ये भी कितने टाइम्स हो गया वैक्यूम का, 81 टाइम्स हो गया। बात समझ में आ गई? सिंपल सी बात है यार, कोई भी दिक्कत यहाँ पे, किसी भी और मीडियम का वैल्यू अलग होगा, है ना। तो ये value medium to medium depend करती है। अब आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि एप्सिलॉन की वैल्यू एक यूनिवर्सली कांस्टेंट नहीं रहती है, मीडियम पे डिपेंड करती है। मतलब वाटर मीडियम में अलग फोर्स लगेगा, एयर मीडियम में अलग फोर्स लगेगा, वैक्यूम में अलग लगेगा, कोई ऑयल होगा उसमें अलग फोर्स लगेगा। तो बच्चों ध्यान देना इस बात पे, इस बात पे बहुत गौर करना, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट बात है। ये वाला तो आपको होमवर्क में देना ही है क्वेश्चन, है ना, इसे मैं अभ्यास में थर्ड वाले में मंडे वाले को पूछूँगा। बट ध्यान देना बच्चों यहाँ पे, if the charges are placed in medium other than vacuum, है ना, तो उस पर अलग फोर्स लगेगा। कितना फोर्स लगेगा? It experiences a net force one by four pi epsilon into Q one Q two by R square. तो देखना इस इक्वेशन में क्या अलग है कि अभी थोड़ी देर पहले तक हम ये इक्वेशन में वैक्यूम अज्यूम करके चल रहे थे और हम बोल रहे थे one by four pi epsilon naught, लेकिन अगर ये एप्सिलॉन की वैल्यू हम लिख सकते हैं, ध्यान देना, equal to one by four pi K times epsilon naught, तो क्या चेंज हो जाएगा एक्सप्रेशन में? एक्सप्रेशन को देखना एक बार और उसके बाद आप भी लिखना कि यहाँ से यहाँ पे लिख सकते हैं अपन। अपने एप्सिलॉन की जगह पे के टाइम्स एप्सिलॉन नॉट लिखना सीखा है, क्या ये चीज अपन लिख सकते हैं? K is a multiple, K is just a multiple, dimensionless है, यूनिट लेस है। तो जैसे ही अपन ने ये लिखा है, हम इसको रीअरेंज करके कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. ये तो वैक्यूम का फोर्स था ही, लेकिन ओवरऑल जो फोर्स आ रहा है वो वन बाय के टाइम्स हो चुका है। तो ये वैल्यू अब फाइनली जो फोर्स उसको वैक्यूम में लग रहा है उसके कंपैरिजन में वन बाय के टाइम्स हो जाएगी। ये बात को आप इनफैक्ट लिख लें, बिकॉज है ना कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि आपको हो सकता है कि नहीं मालूम हो और स्पेशली पहली बार पढ़ रहे हो तो लिख लेना। होता क्या है बच्चों कि किसी और मीडियम में अदर देन वैक्यूम किसी और मीडियम में आप one by four pi epsilon naught नहीं लिखोगे ना, जब तक वैक्यूम में charges one by four pi epsilon naught ये एक्सप्रेशन लिखोगे, बट किसी और मीडियम के बदले one by four pi epsilon लिखोगे, एप्सिलॉन की वैल्यू के टाइम्स एप्सिलॉन नॉट, के को कॉमन ले लोगे और एफ की वैल्यू वैक्यूम में और एफ की वैल्यू उस मीडियम में अगर कंपेयर करें तो कौन सी वैल्यू ज्यादा है, कौन सी वैल्यू कम है बच्चों, कौन सी वैल्यू ज्यादा है? इस पूरे एक्सप्रेशन को कंपेयर किया हमने तो बताना मुझे कि इस मीडियम में वैल्यू ज्यादा है या वैक्यूम में फोर्स की वैल्यू ज्यादा है। ये दोनों को आप कंपेयर करेंगे तो ऑब्वियसली आपको क्या लग रहा है, वैक्यूम में फोर्स की वैल्यू ज्यादा है, राइट। तो फोर्स electrostatics में जो फोर्स होता है, फोर्स डिपेंड्स ऑन मीडियम आप बोल सकते हैं, force depends on the type of medium in which charge particles are, and hence Coulomb's law is not a universal law. देखना यहाँ पे मैंने कुछ नई चीज भी बोल दी आपको, Coulomb's law is not a universal law. जिस तरह से कुछ यूनिवर्सल लॉ के एग्जाम्पल आप जानते होंगे, है ना, कौन से एग्जाम्पल्स है? लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, इनफैक्ट उसका तो नाम ही है कि यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहलाता है। तो ग्रेविटेशन अगर आप लोग जानते हैं किसी भी मीडियम पे डिपेंड नहीं करता है। दो मासेस वाटर में है, एयर में है, वैक्यूम में है, उनके बीच में G M one M two by R square force ही लगेगा।
मीडियम इंडिपेंडेंट फो-, अ, फोर्स होता है वो, बट ये वाला फोर्स डिपेंड करता है मीडियम पे। ये बात को नोट करना है ना। कई बार कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस चीज पे कि क्या कूलम्ब फोर्स यूनिवर्सल फोर्स है? नहीं, it is a medium dependent force. Medium change होगा तो फोर्स की वैल्यू चेंज होगी। एग्जैक्टली कैसे चेंज होगी ये वाला आप एग्जाम्पल नोट कर सकते हैं, ठीक है। इस एग्जाम्पल के देखना एक फील और दे रहा हूं मैं आपको। आपको इस एग्जाम्पल, इसमें भी एक न्यूमेरिकल वैल्यू ले लेते हैं अपन कि चलो वाटर का ही एग्जाम्पल ले, क्योंकि थोड़ा सा रेलेवेंट लग जाएगा कि दो चार्जेस Q1 Q2 अगर एयर में है, है ना, सपोज अपने पास शुरू में वो एयर में है या वैक्यूम में है, एयर और वैक्यूम का के वन ही है ना ऑलमोस्ट, तो ध्यान देना कि एयर में या वैक्यूम के केस में हम फोर्स की वैल्यू कितनी लिखेंगे, तो I write one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square, ठीक है। ये इक्वेशन मतलब तुम्हें समझ में आ रही है, यहाँ ध्यान दो, ये इक्वेशन आपको समझ में आई थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये पूरा अरेंजमेंट अगर वाटर में अपन डुबा दें, है ना, वाटर मीडियम में के की वैल्यू आपको मालूम है, अब वाटर में के की वैल्यू 81 है, ये बात आपको मालूम है। तो आप क्या बोलेंगे, F between these two force, uh, these two charges in water will be one by four pi eighty one times epsilon naught, है ना, क्योंकि उसका के फैक्टर अपने को पता है, एंड बाकी सारी चीजें सेम है, चार्जेस सेम है, डिस्टेंस सेम है दोनों के बीच में, यस। तो क्या मैं इस चीज को one by eighty one times force in vacuum नहीं बोल सकता? बोलो yes. Any queries, any comments, any doubts बच्चा, है ना। तो ये चीज को नोट करें, ये तो एग्जाम्पल हो गया। इन जनरल के वाली चीज को भी नोट करना आप लोग कि हाँ यार जो वैक्यूम में फोर्स लग रहा है उसका के टाइम्स हो गया है क्योंकि एप्सिलॉन डिनोमिनेटर में आता है, राइट। तो फोर्स की वैल्यू किसी मीडियम में वैक्यूम के कंपैरिजन में कितनी हो जाती है, that will be my last question of the day, है ना। लेट्स सी आप में से कितने बच्चे अटेंटिव है, या फिर एक क्वेश्चन और कर सकते हैं, इसके बाद बताना मुझे लाइव चैट में, मैं आपको देख रहा हूं, ठीक है। वाई कंडक्टर इज इन्फिनिटी, वो हम संबित धीरे धीरे समझेंगे। जैसे कंडक्टर का कंसेप्ट आपको एक लेक्चर में तो समझ में आएगा ही नहीं, तो कुछ आइडियाज मैं यहाँ पे आपको दूंगा और एक मेजर आइडिया आपको गॉस लॉ के लास्ट लेक्चर में मिलेगा। कंडक्टर्स पे यूजुअली बहुत कंफ्यूजन होता है, but believe it to me, है ना, इस चीज में बिलीव करना, ट्रस्ट करना, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वैसे पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। मतलब मैंने अपने JEE के प्रिपरेशन में कंडक्टर्स पे इतने सारे क्वेश्चंस में कंफ्यूज होके अल्टीमेटली जिस चीज को क्रैक किया, ठीक है, वो सारी इंफॉर्मेशन मैं अपने कोर्सेज में डिजाइन करके आपको अलग-अलग जगह पे पढ़ाता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन भी नहीं हो और अल्टीमेटली JEE Advanced के ओलंपियाड लेवल के भी क्वेश्चंस आपसे होंगे, ठीक है। तो कंडक्टर के जो भी कंसेप्ट है धीरे-धीरे आपको, मैंने जैसे बोला कि अभी इन्फिनिटी होता है मान लो, बाद में इसको अपन डिटेल में समझ पाएंगे। Will do it, will do it.
डेफिनेटली। ठीक है बच्चा, तो ये आंसर करने वालों आप लोग बिल्कुल होशियार हैं, फोकस्ड हैं। और ये कुछ क्वेश्चन है बच्चों होमवर्क में मैं दूंगा आपको। अपना JEE live daily Abhyas एक होने वाला है मंडे को बारह बजे, बारह से एक जो आपकी टाइमिंग है वो जिस दिन यूट्यूब पे है उसके अगले दिन बच्चों डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डाल देते हैं। डिस्क्रिप्शन की पहली link JEE live daily Abhyas की है जो अपना नेक्स्ट मंडे को होगा। वैसे कल संडे है, कल बहुत सारी अपन स्पेशल क्लासेस भी करते हैं। वो वन शॉट रिविजन्स जो क्लास इलेवेंथ के मैंने आपको बताया वो हम हमेशा संडे को ही करते हैं ना। तो ये सारे क्वेश्चंस तो आप लोग होमवर्क में करेंगे, इनके आंसर्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ में मिल जाएंगे। एक बार टाइम टेबल नोट कर ले वो जनता जो कि अनअवेयर है, क्योंकि वन लेक्चर एक दो लेक्चर्स इधर उधर से देख लेने से नहीं होगा। ये JEE की तैयारी है, ये बड़ी जंग है, इसको रोजाना जीता जाता है। तो आपको बारह से तीन रोज बारह से तीन फिजिक्स मैथ्स केमिस्ट्री के लेक्चर्स इलेवन ट्वेल्थ के अगर आप ड्रॉपर हैं स्पेशली तो इलेवन ट्वेल्थ दोनों के फॉलो करेंगे। डेज एंड टाइमिंग्स आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, चाहे तो आप इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें, और अगर इंस्टाग्राम पे शेयर कर रहे हैं तो at the rate Jayant Nagda tag करके शेयर करें। That is how we keep in touch बच्चा। ये लिंक मैंने आपको शुरू में बताई थी, a very important resource, live daily dot me slash J. इस लिंक को नोट करें, इस लिंक को टाइप करें और एंटर मारें, है ना। टाइप करते वक्त कोई भी स्पेसेस मत छोड़ना, कहाँ टाइप करना है ये मत पूछना, इंजीनियर हो तुम लोग। गूगल ब्राउजर पे या कोई भी वेब ब्राउजर पे live daily dot me slash J, है ना, विदाउट स्पेसेस टाइप करके एंटर मारना बच्चों, आपको गूगल सर्च नहीं करना है ना। एंटर मारोगे तो यूआरएल खुलती है, सारी यूआरएल ऐसे वर्क करती है, है ना, कि W W W dot Google dot com करके एंटर मारते हो, है ना, सर्च नहीं करते हो। तो चलिए आपको सारे लेक्चर सारे नोट्स एक ही जगह पे मिलेंगे। हमने इस लिंक को धीरे धीरे अपडेट भी कर रहे हैं क्योंकि ये सारे काम हमें खुद करने पड़ते हैं। तुम्हें लग रहा होगा कि बहुत बहुत ही अमेजिंग, नहीं भाई, खुद बैठ बैठ के ये ये स्लाइड्स बनाते हैं हम लोग और ये टेक काम भी करते हैं। तो आपको भी ये सारी चीज़ें खुद करनी चाहिए। टेलीग्राम पे भी एक ग्रुप बना रखा है, उसको डायरेक्टली इससे ज्वाइन कर सकते हो आप, या फिर आप Unacademy JEE टेलीग्राम पे जाके सर्च कर सकते हो। It's our official channel, public channel है, उसको ज्वाइन कर लेना। सारी इन्फॉर्मेशन, सारे हम कई बार उस पर लाइव भी आते हैं, सारी कम्युनिकेशन वहाँ पे होती है। और यस, अपने amazing results already last year आए थे, all India rank one in JEE main and lots of hundred percentiles and lots and lots of ninety nine plus percentile. Unacademy के स्टूडेंट्स कैसे ला पाए हैं, क्योंकि वो इसी तरह से अमेजिंग कंटेंट यूट्यूब पे देखते हैं, अमेजिंग प्रैक्टिस करते हैं अपने अभ्यास सेशंस में जैसी होती है, और इसी वजह से ये अमेजिंग रिजल्ट्स Unacademy के स्टूडेंट्स ला पाते हैं। क्योंकि with the number one technology we have the best of the educators, जो एनवायरनमेंट होता है क्लास में वो इलेक्ट्रिफाइंग एनवायरनमेंट होता है। आप में से कई बच्चे अब ऑलरेडी इसको ट्राई कर रहे हैं कि कैसे चैट में आप कमेंट कर सकते हो, पोल में आंसर कर सकते हो, डाउट पूछ सकते हो। बेसिकली एजुकेटर्स के साथ इंटरेक्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका है अपनी अभ्यास सेशंस, है ना। तो उसमें आके आप क्वेरीज पूछ सकते हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस कर सकते हैं, डे बाय डे बेटर हो सकते हैं। अगर आपको ये सब करने में खुद से दिक्कत आती है तो बच्चों अपने Unacademy के subscription पे बहुत सारे कोर्सेज हम कर ही रहे हैं, जैसे कि आपके ऑफलाइन में भी बैचेस चलते हैं, हम लोग भी ऑफलाइन में जैसे पढ़ाते थे, एक बैच में रेगुलरली हफ्ते में दो तीन लेक्चर्स होते थे, वैसे ही योद्धा और यलगार बैचेस आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बैचेस हैं। ट्वेल्थ का योद्धा बैच, इलेवेंथ का यलगार बैच ऑलरेडी चालू हो गया है, इसको जस्ट चालू हुए अभी एक ही हफ्ता हुआ है, तो आप लोग इसे अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। दो तीन महीनों बाद ज्वाइन करना इनमें डिफिकल्ट हो जाएगा, है ना। शुरुआती चीज़ें आसान होती है उनको कैचअप करना, जैसे कि योद्धा में अगर मैं बात करूँ तो अपने तीन दिन लेक्चर होते हैं, उसके बाद चार दिन के बाद फिर से लेक्चर होते हैं, तो I think बहुत अच्छा टाइम होता है कवर अप करने का, ठीक है। उसके अलावा आप लोग डेफिनेटली Unacademy subscription अगर लेते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट किस कंडीशन पे मिलता है ये भी बता दूं। आपको अपने सारे प्राइसेस कोर्सेज के यहाँ पे दिख रहे होंगे, मंथली बेसिस पे ही इसको पे करें, है ना। जैसे आपको डेबिट कार्ड पे, क्रेडिट कार्ड पे नो कॉस्ट ईएमआई का कंसेप्ट मालूम होगा, तो आप two thousand rupees approximately per month की प्राइस पे ये सारे कोर्सेज, सारी लाइव क्लासेस, सारी उसका मटेरियल और सारे टेस्ट दे सकते हैं। That is the best kind of guidance you can get and that happens with the maximum discount from Jayant code, है ना। तो जयंत कोड से आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा अपने किसी भी प्लान पे। ICONIC में आपको पर्सनल गाइडेंस, प्रिंटेड notes, बहुत सारी फैसिलिटीज और होती है, तो पर्सनल कोच की गाइडेंस में रह के आप लोग JEE NEET को क्रैक कर सकते हैं और किसी भी प्लान में आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जयंत कोड से मिलेगा। तो बच्चों आप हैं तो हम हैं, डेफिनेटली इस चैनल से दिल लगाइए, रेगुलरली फॉलो करिए और वो सब्सक्राइब बटन अगर अभी भी लाल दिख रहा है तो जल्दी से उसको दबाइए। आपकी मैथ्स की क्लास थोड़ी देर में शुरू होने वाली है। कुछ भी और कमेंट है तो जल्दी से लिख गए, सब समझ में आ गया, वेरी नाइस नीरू। और देखो कोई चीज़ कभी भी समझ में नहीं आए आप अपनी अभ्यास, अभ्यास क्लास में आके पूछ सकते हैं, वो रखा ही इसलिए क्योंकि वहाँ पे इंटरेक्शन बेटर होती है, बच्चा जब सामने दिख जाता है, हम भी सामने हैं, कुछ भी आके पूछो, बिल्कुल आ, बहुत ही टू द पॉइंट, बहुत ही पर्सनलाइज्ड इंटरेक्शन आपको अभ्यास में मिलेगा, ठीक है। Thank you so much Nandini, thank you, love you all, take care, keep practicing, please keep doing the homework questions. I will see you again very soon, but next week. तो आपको दो दिन में थोड़ा सा रिवीजन कर लेना है। कल संडे है बच्चों, तो तीन लेक्चर में ऑलरेडी जो पॉइंट्स पे दिक्कत हुई है कि हाँ यार ये कुछ चीज़ बताई थी, इसका क्या मतलब है, उसके notes डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ को देखकर नोट डाउन कर लेना जो भी चीज़ में दिक्कत है, और फिर मंडे को अभ्यास में हम मिल ही रहे हैं। तो I will see you then, till then take care, keep practicing, जय हिंद।